नमस्कार साथियों, Testwala Academy में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि MPPSC 2023 का नोटिफिकेशन आ चुका है और इसी के चलते हमारे द्वारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की श्रृंखला प्रारंभ की जा रही है। चूँकि प्रतिवर्ष हम देखते हैं कि जो पिछले प्रश्न पत्र हैं उनमें से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इसलिए सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हम देखेंगे। इसके साथ ही जो 50 महत्वपूर्ण टॉपिक है जिनमें से पूरी संभावना है क्वेश्चन आएगा, वो भी हमारे द्वारा तैयार करवाए जा रहे हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में कुल वनों के कितने प्रतिशत भाग पर सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं? तो ऑप्शन है इसमें ए लगभग 15 प्रतिशत, बी बीस प्रतिशत, सी पच्चीस प्रतिशत और डी तीस प्रतिशत। तो इसका आंसर है बी लगभग बीस प्रतिशत। कई बच्चों ने आंसर तीस प्रतिशत भी लगाया था, क्योंकि सेंट्रल की रिपोर्ट तीस प्रतिशत की थी और आयोग ने एमपी की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बीस प्रतिशत माना है। जैसा कि व्याख्या दी हुई है कि मध्य प्रदेश में कुल वनों के उन्नीस दशमलव छत्तीस प्रतिशत भाग पर सागौन के वृक्ष पाए जाते हैं। सागौन का बॉटनिकल नाम टेक्टोने ग्रैंडाई है। यह वन अधिकांशतः मध्य प्रदेश के दक्षिण क्षेत्र में पाए जाते हैं। इन वनों का विस्तार 75 से 125 सेंटीमीटर और काली मिट्टी वाले क्षेत्र में मिलता है। ये उष्णकटिबंधीय पर्णपाती प्रकार के वन होते हैं और केंद्र की रिपोर्ट के अनुसार उनतीस दशमलव चौवन प्रतिशत सागौन के वृक्ष मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। यहाँ पर हमारे द्वारा प्रत्येक क्वेश्चन की व्याख्या दी गई है, जिसमें कोशिश की गई है कि जो ऑप्शन है उससे रिलेटेड जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उनकी डिटेल में आपको जानकारी प्रदान कर दी जाए। तो ये जो व्याख्या दी हुई है इसको आप डिटेल से पढ़िएगा और यदि इसमें से कुछ पॉइंट जो आपको नहीं आते हैं तो मैंने आपको बताया भी था पहले, जो रणनीति बताई थी कि आपको डायरी मेंटेन करनी है, उस डायरी में ज़रूर लिखते चलना है, ठीक। तो इसमें भी जो क्वेश्चन आपको पता नहीं है वो डायरी में ज़रूर लिख लेना है। दूसरा क्वेश्चन है, बेतवा नदी निकलती है अरावली की पहाड़ियों से, सतपुड़ा की पहाड़ियों से, विंध्यन पहाड़ियों से और पश्चिमी घाट से। तो हम सभी जानते हैं बेतवा नदी विंध्यन पहाड़ियों से निकलती है। तो व्याख्या देखते हैं। बेतवा नदी का उद्गम भोपाल के दक्षिण पश्चिम में विंध्यन पहाड़ी के उत्तरी ढाल से होता है। यह नदी मालवा बुंदेलखंड पठार की सीमा बनाती हुई हमीरपुर में यमुना नदी में उसके दाहिने तट पर मिल जाती है। ललितपुर उत्तर प्रदेश में इस नदी पर माटाटीला बांध बनाया गया है। इस नदी का कुल अपवाह क्षेत्र छियालीस हजार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर है।
इसे बुंदेलखंड की जीवन रेखा कहा जाता है। इसकी मुख्य सहायक नदियां बीना, धसान, जामनी तथा हलाली हैं। तो सहायक नदियां विशेष रूप से याद रखिएगा, कई बार पूछ लेते हैं कि बेतवा की सहायक नदियां कौन नहीं है। ठीक, तीसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, मध्य प्रदेश के किस भाग में वार्षिक तापांतर अधिक रहता है? पूर्वी भाग, पश्चिमी भाग, उत्तरी भाग और दक्षिणी भाग। तो जैसा कि हम सभी को पता है आंसर सी रहेगा। मध्य प्रदेश के उत्तरी भाग में वार्षिक तापांतर अधिक रहता है। ग्वालियर चंबल में मध्य प्रदेश का सर्वाधिक तापमान दर्ज किया जाता है, जबकि एक स्थान पर गंज बासौदा सर्वाधिक गर्म क्षेत्र माना जाता है। मार्च के महीने में दैनिक तापांतर सर्वाधिक पाया जाता है। तो आप ये महीना याद रखिएगा, किस महीने में दैनिक तापांतर सर्वाधिक होता है? मार्च के महीने में। चौथा क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान बढ़ता है उत्तर से दक्षिण की ओर, बी पूरब से पश्चिम की ओर, सी दक्षिण से उत्तर की ओर और डी पश्चिम से पूरब की ओर। तो इसका आंसर है सी दक्षिण से उत्तर की ओर। यानी कि हम दक्षिण से उत्तर में जब जाएंगे तो जो ग्रीष्म ऋतु का औसत तापमान बढ़ता जाएगा। व्याख्या देखते हैं, मध्य प्रदेश में ग्रीष्म ऋतु में औसत तापमान दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ता है। यहाँ तापमान सूर्य की स्थिति की अपेक्षा समुद्र की निकटता तथा समुद्र तल की ऊंचाई से अधिक प्रभावित होता है। मध्य प्रदेश का औसत तापमान 21 डिग्री सेंटीग्रेड पाया जाता है। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक औसत तापमान बड़वानी में 46 पाया जाता है, जबकि न्यूनतम तापमान शिवपुरी में पाया जाता है। इसके बाद पांचवा क्वेश्चन, अधात्विक खनिज कौन सा है? ए संगमरमर, बी मैंगनीज, सी चांदी और डी सीसा। तो हम सभी जानते हैं कि अधात्विक खनिज संगमरमर है। अगला क्वेश्चन, मनुष्य में कितने जोड़ी कपाल तंत्रिका पाई जाती हैं? तो ऑप्शन देखते हैं, ए आठ जोड़ी, बी बारह जोड़ी, सी पच्चीस जोड़ी या डी इकतीस जोड़ी। तो इसका आंसर है बी बारह जोड़ी तंत्रिकाएं। व्याख्या देखते हैं, मनुष्य में बारह जोड़ी कपाल तंत्रिका पाई जाती हैं। कपाल तंत्रिका वे नसें होती हैं जो सीधे मस्तिष्क से निकलती हैं, जिनमें पारंपरिक रूप से बारह जोड़े होते हैं। कपाल तंत्रिका मस्तिष्क और शरीर के कुछ हिस्सों के बीच मुख्य रूप से सिर और गर्दन के क्षेत्रों से दृष्टि, स्वाद, गंध और श्रवण की विशेष इंद्रियों के बीच जानकारी को रिले करती हैं।
और भी जो भी तंत्रिका पाई जाती हैं, इससे रिलेट करके आप उन तंत्रिकाओं को तैयार कर लीजिएगा। PYQ पढ़ते समय यह विशेष ध्यान देना है आपको कि PYQ जिस टॉपिक से पूछा जा रहा है, ठीक है, यानी कि पिछले वर्षों में क्वेश्चन जिस टॉपिक से पूछे जा चुके हैं उन टॉपिक को आपको विशेष रूप से याद कर लेना, तैयार कर लेना है, ठीक। उनसे और क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन पारिस्थितिक तंत्र से बना है तो आपको पारिस्थितिक तंत्र से और भी क्वेश्चन जो बन रहे हों वो सब तैयार कर लेने हैं। क्वेश्चन देखते हैं, किसी भी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है हमेशा सीधा, बी शायद सीधा और उल्टा, सी हमेशा उल्टा और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है ए हमेशा सीधा। व्याख्या देखते हैं, किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का पिरामिड सदैव सीधा होता है। जो पिरामिड किसी पारिस्थितिक तंत्र में विभिन्न पोषण तलों के जीवधारियों द्वारा प्रयोग में लाई गई ऊर्जा के संपूर्ण परिमाण का बोध कराता है उसे संचित ऊर्जा का पिरामिड कहते हैं। यह ऊर्जा प्रायः एक इकाई भाग में एक निश्चित समय में देखी जाती है। ऊर्जा का पिरामिड सदैव सीधा बनता है क्योंकि इसमें समय यानी कि टाइम फैक्टर का सदैव ध्यान रखा जाता है जो लगभग निश्चित होता है। ठीक, तो ऊर्जा का पिरामिड कभी भी आया कैसा बनेगा? सदैव सीधा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट एमएसजी का उपयोग किया जाता है ए रंग बढ़ाने के लिए, बी स्वाद बढ़ाने के लिए, सी सुरक्षित रखने में और डी पायसीकरण में। तो इसका आंसर है बी स्वाद बढ़ाने में। व्याख्या देखते हैं, भोजन में मोनोसोडियम ग्लूटामेट का उपयोग स्वाद बढ़ाने में किया जाता है। कई खाद्य पदार्थों में यह प्राकृतिक रूप से पाया जाता है, किंतु प्रोसेस्ड फूड में यह स्वाद में वृद्धि हेतु अलग से मिलाया जाता है। यानी कि जो भी हम मार्केट से पैकेज फूड खरीदते हैं उनमें यह एमएसजी मिलाया जाता है। यह सफ़ेद क्रिस्टल पाउडर की तरह होता है और चीनी नमक से बहुत मिलता जुलता होता है। इसके सेवन से नर्व सिस्टम पर बुरा असर पड़ता है। शायद कई लोगों ने यह देखा भी होगा, नमक के जैसा एक पाउडर सा होता है, ढाबे पर अक्सर प्रयोग किया जाता है, जिससे कि जो ढाबे की सब्जियां होती हैं उनका स्वाद बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपदा प्रबंधन एक्ट बनाया गया था, तो सबको पता है कब बनाया गया था, वर्ष 2005 में।
व्याख्या देखते हैं। आपदा प्रबंधन एक्ट 2005 में बनाया गया था। इस अधिनियम को जनवरी 2006 में लागू किया गया था। यह एक राष्ट्रीय कानून है जिसका इस्तेमाल केंद्र सरकार करती है ताकि आपदा से निपटने के लिए एक देशव्यापी योजना बनाई जा सके। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 ने भारत में राष्ट्रीय, राज्य और जिला स्तरों पर आपदा प्रबंधन के लिए कानूनी और संस्थागत ढांचा प्रदान किया है। इस अधिनियम का उद्देश्य आपदा प्रबंधन में समग्र रणनीति तैयार करना और क्षमता निर्माण करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित है? ऑप्शन देखते हैं, MERS, B SARS, C Covid nineteen, D ये सभी। ठीक, तो कोरोना वायरस किससे संबंधित था या कौन सी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित थी? कोविड भी था, मर्स भी थी और सार्स भी, ये सारी। ठीक, तो आंसर क्या रहेगा? डी। व्याख्या देखते हैं, सभी बीमारी कोरोना वायरस से संबंधित हैं। ये सार्स यानी कि severe acute respiratory syndrome, full form याद रखिएगा आप लोग। कोरोना वायरस के संक्रमण, कोरोना वायरस के कारण होने वाली श्वास की एक संक्रामक बीमारी है। मर्स यानी कि मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम भी कोरोना वायरस से होने वाली श्वास संबंधी एक संक्रामक बीमारी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक प्रकार की माध्यमिक मेमोरी कौन सी नहीं है? नंबर एक solid state drive, number B hard disk, C random access memory और डी यूएसबी पेन ड्राइव। तो माध्यमिक मेमोरी कौन सी मेमोरी होती है? ऐसी मेमोरी जिनमें हम कुछ स्टोर कर सके स्थायी रूप से। ठीक, तो यहाँ पे आंसर रहेगा सी रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक, इसमें अस्थायी रूप से स्टोर होता है। तो व्याख्या देखते हैं, रैंडम एक्सेस मेमोरी माध्यमिक मेमोरी नहीं है। रैम में सीपीयू द्वारा वर्तमान में किए जा रहे कार्यों का डेटा और निर्देश स्टोर रहते हैं। यह सीपीयू का भाग होती है, इसलिए डेटा डायरेक्ट एक्सेस किया जा सकता है। यह कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी होती है, शेष तीनों कंप्यूटर की माध्यमिक मेमोरी होती हैं। ठीक, यानी कि रैम हम जो भी काम कर रहे होते हैं वह उस टाइम पर तो रैम में स्टोर हो जाता है, उसके बाद यदि हम शट डाउन कर देते हैं कंप्यूटर को तो रैम क्लीन हो जाती है। ठीक, लेकिन जो सेकेंडरी मेमोरी होती है जैसे कि hard disk, USB pen drive, इनमें डेटा स्टोर रहता है हमेशा। अगला क्वेश्चन, एक्सएमएल का पूरा नाम है?
ऑप्शन देखते हैं, example markup language, B extensible markup language, C X markup language और डी एक्स्ट्रा मॉडर्न लिंक। तो इसका आंसर है बी एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। व्याख्या देखते हैं। एक्सएमएल का पूरा नाम एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज है। इसका उपयोग डेटा का वर्णन करने के लिए किया जाता है। यह H T M L hyper text markup language की तरह कार्य करता है। एक्सएमएल को W three C world wide web consortium ने विकसित किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। माइक्रोवेव में विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं जिनकी सीमा की आवृत्ति है। यानी क्वेश्चन पूछा गया है कि माइक्रोवेव में जो तरंगें उठती हैं उनमें जो तरंगों की आवृत्ति क्या होती है। ठीक, तो जो आप ये ध्यान रखिएगा, जो भी इक्विपमेंट हम यूज कर रहे हैं यदि उनमें कोई विशेष बात है तो उसको आप लिंक करके क्वेश्चन तैयार कर लिया करें। ठीक, जैसे ये माइक्रोवेव हम यूज करते हैं तो उन्होंने माइक्रोवेव का क्वेश्चन पूछ लिया। तो इसमें ऑप्शन देखते हैं, 300 किलो हर्ट्ज से 3 मेगा हर्ट्ज, 3 किलो हर्ट्ज से 300 मेगा हर्ट्ज, सी 1 गीगा हर्ट्ज से 300 गीगा हर्ट्ज और डी 300 किलो हर्ट्ज से 400 टेराहर्ट्ज। इसका आंसर देखते हैं, तो इसका आंसर है सी 1 गीगा हर्ट्ज से 300 गीगा हर्ट्ज। यानी कि माइक्रोवेव में जो विद्युत चुम्बकीय तरंगें होती हैं उनकी सीमा, उनकी जो फ्रिक्वेंसी होती है उसकी सीमा कितनी होती है, 1 गीगा हर्ट्ज से 300 गीगा हर्ट्ज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्लोफिश एक प्रकार का है। तो ब्लोफिश के बारे में पूछा है कि ब्लोफिश क्या है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन है। ठीक, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एक क्वेश्चन है। ऑप्शन देखते हैं, ए सममित इंक्रिप्शन एल्गोरिदम यानी कि symmetric encryption algorithm, B hashing algorithm, C digital हस्ताक्षर एल्गोरिदम और डी असममित इंक्रिप्शन एल्गोरिदम यानी कि असिमेट्रिक एन्क्रिप्शन एल्गोरिदम। तो इसका आंसर है ए सममित एन्क्रिप्शन एल्गोरिदम। व्याख्या देखते हैं, ब्लोफिश एक प्रकार का सममित एन्क्रिप्शन एल्गोरिदम है जिसे डैश या I D E A, I D E A, ठीक, आइडिया, I D E A algorithm के रूप में भी प्रतिस्थापित किया जा सकता है। ब्लोफिश को उन्नीस सौ तिरानवे में ब्रूस थ्रेयर द्वारा डिजाइन किया गया था। इसमें 32 बिट इंस्ट्रक्शन प्रोसेसर को ध्यान में रखकर बनाया गया है। यह डैश की तुलना में काफ़ी तेज है। ठीक, तो यह एक प्रकार की एल्गोरिदम है जो कि कैसी है, सिमेट्रिक है ब्लोफिश।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रोबोटिक्स के संदर्भ में प्यूमा क्या है? तो प्यूमा का फुल फॉर्म पूछा है, तो इसमें हम देखते हैं option programmable used machine to assemble to, B programmable utility machine for assembly, C programmable universal machine for assembly और D programmed utility machine to assembly. तो इसका आंसर है C programmable universal machine for assembly. व्याख्या देखते हैं, रोबोटिक्स के संदर्भ में PUMA programmable universal machine for assembly है। रोबोटिक्स रोबोट की अभिकल्पना है, निर्माण रोबोटिक्स रोबोट की अभिकल्पना, निर्माण और अभिप्रयोग के विज्ञान और तकनीकों को कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जन 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? तो जनगणना का क्वेश्चन पूछ लिया गया है, हर बार पूछा जाता है, तो आपको बहुत ही ध्यान से जनगणना को याद करना है, मध्य प्रदेश और भारत दोनों की। ठीक, तो यहाँ पर मैं आपको इम्पोर्टेंट टॉपिक भी बताता जाऊँगा, जिससे कि आपके PYQ के साथ वो टॉपिक आपको मिलते जाएंगे। साथ ही जो महत्वपूर्ण टॉपिक है वो हम लोगों के द्वारा भी आपको कवर करवाए जाएंगे, तो आप उन वीडियो को भी देखते चलना, जिससे कि वो इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके कवर होते जाएं। ऑप्शन देखते हैं, मंडला, बालाघाट, सी धार, डी इंदौर। तो मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है? बालाघाट में। ऑप्शन बी इसका सही रहेगा। व्याख्या देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश के बालाघाट जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक लिंगानुपात वाले पांच जिले बालाघाट 1021, अलीराजपुर 1011, मंडला 1006, डिंडोरी 1002 तथा झाबुआ 990 है। इसी प्रकार न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले इस प्रकार हैं, भिंड आठ सौ सैंतीस, भिंड आठ सौ सैंतीस, मुरैना 840, ग्वालियर 864, दतिया 873 तथा शिवपुरी 877। ज्ञातव्य है कि मध्य प्रदेश का सकल लिंगानुपात 931 है, जो कि राष्ट्रीय औसत 943 से 12 अंक नीचे है। 2001 की जनगणना में सकल लिंगानुपात 919 था। ठीक, तो ये जनगणना आपको बहुत अच्छे से तैयार करनी है, इससे और भी क्वेश्चन आगे की परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। इसके लिए मैंने एक ट्रिक तैयार की थी, अगर आप लोगों को वो ट्रिक अच्छी लगे तो आप उसको याद कर सकते हैं। जो लिंगानुपात के लिए चार जिले बाला, आला, माला, डाला। ठीक, बाला से बालाघाट, आला से यानी अलीराजपुर और माला से मंडला और डाला से डिंडोरी। बाला आला माला डाला। ठीक है, यदि ये पसंद आए तो आप याद कर लीजिएगा। इसके साथ ही आज का ये वीडियो हम समाप्त करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे के क्वेश्चनों को कवर करेंगे और धीरे-धीरे हम पिछले पाँच सालों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कंप्लीट कर लेंगे, जिससे कि आगामी पेपर में उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आया तो हमसे वो छूटे ना। ठीक, तो तैयारी आप करते रहिएगा और महत्वपूर्ण टॉपिक की भी श्रृंखला हमने चालू कर दी है, तो उन वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा। यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।